तो गाइज अभी हम हैं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पे और यहाँ पे हमारे सामने है MG Hector का पेट्रोल वर्जन। इसे मैं आज मैंने 600 किलोमीटर्स ड्राइव कर लिया है। और जब मैं इसे घर लेके पहुंचा तो 600 की जगह 800 किलोमीटर्स टोटल हमने इसे ड्राइव कर लिया था। इस वजह से इस ऑडियो वाले पार्ट को मैं वॉइस ओवर करके आपको दिखा रहा हूँ एंड इसी वजह से टाइटल में भी मैंने 800 किलोमीटर्स मेंशन किया है। तो 600 किलोमीटर्स ड्राइव करने के बाद एक दिन में मुझे कैसी माइलेज मिली है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, ये सब चीज़ें आज मैं आपसे क्विकली शेयर करता हूँ और आपको बेसिकली पॉजिटिव और नेगेटिव साइड बताता हूँ हेक्टर के। हाँ, कुछ लोग बोलते हैं कि फ्रंट ग्रिल थोड़ी सी ओवरडन हो गई है, बट अगेन वो एक सब्जेक्टिव चॉइस है, तो वो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन पे। मुझे पर्सनली इसका जो फेसलिफ्ट वर्जन का लुक है ना, वो ज़्यादा पसंद आया है। इसमें जो आपको पेट्रोल वर्जन मिलता है, ये आपको मिलता है CVT ट्रांसमिशन के साथ। अब CVT ट्रांसमिशन है तो जाहिर सी बात है कि आपको स्मूथ ट्रांसमिशन मिल जाता है। उसके अलावा पेट्रोल इंजन जो है उसका बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड है। 141 bhp of power and 250 newton metres का टॉर्क ये इंजन प्रोड्यूस करता है। लेकिन नेगेटिव साइड की अगर मैं गाइस बात करूं तो वो है थोड़ा सा माइलेज में इसका जो इंजन है वो आपको उतना खुश नहीं कर पाएगा। जाहिर सी बात है कि इतने बड़ी साइज की कार में अगर आप पेट्रोल वर्जन ऑप्ट कर रहे हैं तो माइलेज उसकी डीजल इंजन जैसी तो नहीं मिलने वाली आपको। लेकिन इसने जो हमें माइलेज दी है पूरे रास्ते में, वो दी है नियरली 9 से 10 किलोमीटर पर लीटर की। अब सिटी में अगर मैं बात करूं तो इसकी कई कई टाइम पे माइलेज 8 से 9 किलोमीटर पर लीटर की भी रही थी। लेकिन ओवरऑल जो ये मुंबई एक्सप्रेस वे है इसमें इसने 10 से 11 किलोमीटर पर लीटर तक की भी माइलेज ऑफर कर दी थी। बस यही एक छोटा सा फैक्टर कुछ लोगों को थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लग सकता है। और गाइस दूसरी बात, इस कार में आपको थोड़ी सी बाउंसी राइड मिलती है क्योंकि इसका जो सस्पेंशन है वो बहुत ज़्यादा स्टिफ नहीं है। बस यही दो फैक्टर्स हैं जो कि इसमें इंप्रूव किए जा सकते हैं। अदरवाइज जो मैंने इसका पूरा ड्राइव टेस्ट करके देखा है उसमें पॉजिटिव साइड हमने ज़्यादा फील किया है। कंफर्ट में अल्टीमेट है। इसका कंफर्ट गाइस इतना अच्छा है कि यकीन मानिए कि अगर आप अंडर 30 लाख कोई ऐसी 5 सीटर एसयूवी ढूंढने जाएंगे जिसमें आपको बहुत ज़्यादा अच्छा कंफर्ट मिले तो MG Hector को इस चीज़ में बीट कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और जेन्युइनली ये चीज़ आप तब फील कर पाएंगे जब आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा ड्राइव करेंगे। परफॉर्मेंस भी डिसेंट देती है जितना कि हम एक 1.5 लीटर के टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी लाइट्स का थ्रो जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। इसको ड्राइव करते दौरान मैंने आपको दिखाया था इसका थ्रो कैसा है, आप वो वीडियो भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं जिसमें मैंने मुंबई एक्सप्रेसवे के बारे में आपको बताया था। बाकी ब्रीफली मैं आपको एक बता देता हूँ कार्स में क्या मिलता है। एलईडी डीआरएल्स देख सकते हैं आप, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं स्पेशली नाइट वाले टाइम में। और यहाँ पे मिलते हैं आपको इसके प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स और नीचे की साइड फॉग लैम्प्स मिलते हैं, कॉर्नरिंग फंक्शन मिलता है, ग्रिल काफ़ी मैसिव मिलती है। बड़ी आराम से बैग हमारे प्लेस हो चुके थे यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप। हमारे जो बैग्स थे वो यहाँ पे रखे थे पहले, अभी हमने इसको बूट में ट्रांसफर कर दिया है जिससे हम आपको दिखा पाए कि स्पेस और कंफर्ट कैसा है। हमारे साथ दो लोग और ट्रैवल कर रहे थे और उनके अकॉर्डिंग भी यहाँ पे कंफर्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा अल्टीमेट है। दूसरी बात जो अमेजिंग चीज़ लगी मुझे इसकी, वो लगी इसका बूट स्पेस। बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है इसका।
जो कि आप तब ज़्यादा फील कर पाएंगे जब आप इसे लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 587 लीटर्स का नियरली बूट स्पेस मिल जाता है। और वैसे तो मैंने इसके बारे में डिटेल में वीडियो पोस्ट की है ऑलरेडी अपने चैनल पे, आप वो वीडियो भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं। आज तो बस मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मुझे इस कार में पर्टिकुलरली ट्रैवल करते दौरान क्या चीज़ अच्छी लगी और क्या चीज़ बुरी लगी। इस कार में जो एडास और एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल आपको मिलता है उसकी वजह से ऐसे कुछ एक्सप्रेसवे में इसे ड्राइव करना बहुत ही ज़्यादा ईजी टास्क हो जाता है। और लेन कीप असिस्ट की बात करूं तो वो आपका इसी टाइप के हाईवे पे ज़्यादा वर्क करेगा जहाँ पे लेन की फॉर्मेशन प्रॉपरली की जाएगी। अच्छा, ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग भी हमने इससे की, लेकिन कार की अंडर बेली किसी भी तरह से कभी भी टच नहीं हुई। बाकी आपको कैसी लगी MG Hector, और अगर आपने हमारी दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे वाली राइड MG Hector के साथ नहीं देखी अभी तो मेक श्योर आप उस वीडियो को भी एक बार चेकआउट कर लें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और MG Hector आप खरीदने की सोच रहे हैं तो आप हमसे नीचे दे कॉमेंट्स में इस कार से रिलेटेड कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.